हुआ है हाँ हैं Good new ंग मैसा today कि अपना टापिक चल रहा था भी अťाट 1st में ऑसुआ का टापिक है अपना खनीस्ते लेकिन इससे पहले अपन क्या पड़ रहे त्षप को ऒले के बारे में पढ़ रहे थे तो यह सारे चीज़े क्या है अपने पिछले टापिक में पढ़ लिए थी आज अपना है खनीच तेल राजस्थान में खनीच तेल के अंदर खनीच में आपका जो ओयल है पैट्रोल है उसका उत्पादन है वो राजस्थान में कौन-कौन से छेत्रों के अंदर किया जाता है पैट्रोल की उत्पाद्टी पैट्रोल की उत्पाद्टी के बारे में बात कर लेते हैं कि पैट्रोल जो है खनीच तेल जो है वो कहां से निकाला जाता है कौन सी चट्टानों से निकलता है कैसे इसकी उत्पाद्टी है वो होती है तो सबसे पहले मैं आप लोगों को बतान चाहूँगी कि खनी सेल का जो उत्पत्ती है उसके उत्पत्ती के रूप में अगर देखा जाए तो ये क्या है आपकी आउसादी चटान या परतदार चटानों के अंदर क्या है ये इस मिलता है ये निकाला जाता है देखो जिस तरीके से मैंने आप लोगों को बताया कि कोई प्राकर्तिक गैस यह राजस्थान के पश्चमी भाग के अंदर निकाले जाते हैं और लगबग लगबग देखा जाये तो आपका बीका नेर है जैसरमेर है पाड़मेर है जोदपूर है इन चेत्रों के अंदर ही क्या है आपके प्राकर्तिक गैस खोला और जो खनी सेल है इसकी उत्पत्ती है मुख्यत है राजस्थान के पश्चमी छेत्रों के अंदर ही मरुस्थली छेत्रों में ही देखने को मिलती है तो इसकी उत्पत्ती के बारे में अगर बात करते हैं खनी सेल में तो खनी सेल के अंदर आपकी उत्पत्ती में कौन सी चट्टानों में आवसादी या परत दार चट्टानों में क्या है ये पाई जाती है कौन सा खनीजदे उसके बार अगर देखें तो आपका जिस तरीके से कोईले की उत्पत्ति के बारे में मैंने आपको समझाया था कि प्राकर्ति घटनाओं के कारण जो भुकंपी घटनाए हुई उनसे क्या है आपकी वनस्पति है वो प्रत्फि के गार रूम में चली गई जिसके कारण प्रत्फि के ऊपर से क्या लगता गया दबाब लगा जिसके कारण क्या है धीरे धीरे क्या हुआ जो कारबन और हाइड्रोजन है आपकी उसके अकारिंग क्या है आपका जो का ट्रव्ला इस चारा के अंदर बाटा गये तो इस तरीके से क्या है इसी तरीके से आपके उद्वानिश सेयल्म राज़ास्थान के पस्चमी भागों के अंदर इसलगर जेगर अर्थ से और पस्चमी भागों ही आपका खनीश देल की उत्पत्ती है वो मानी जाती है और राजस्थान में आपके कौन-कौन से जिलों के अंदर राजस्थान में जैसे बाड मेर जसल मेर वे बीका नेर छेत्रों में क्या है आपके अधिकतर क्या है खनीश देल है वो निकाला जाता है इसी के साथ साथ अगर बात करते हैं खनीश देलों की तो खनीशों के लिए मुख्यत है मैंने आपको बचाया कि ये परतदार चट्टानों की अंदर इसकी उत्पत्ती हुई है और काल कौन सा है काल तृत्तिय माहा तृत्तिय माहा कल्ब में आवसाधी चट्टानों की अंदर क्या है पैट्रोल की उत्पत्ती है वो मुख्य रूप से मानी जाती है या पैट्रोल का जो निर्मान दुआ है इसकी उत्पत्ती है वो तृत्तिय माहा कल्ब में आवसाधी चट्टानों के अंदर परतदार चर्टानों के अंदर मानी जाती है खनीज तेल और प्राकर्तिक के जो भंडार है खनीज तेल के साथ साथ ही आपकी क्या है प्राकर्तिक गैस है इसके भंडार है वो दोनों क्या है साथ ही लगबग पाए जाते है जहां पर आपका खनीच पदार्थ पाया जाता है उसी के आसपास वाले एरिया के अंदर ही आपका क्या है प्राकर्तिक गैस है वो भी पाई जाती है और इसके खनीच तेल के भंडार की द्रस्टी से बहुत ही विपन है कौन आपका राजस्थान राज्ये राजस्थान की अगर बात करते हैं तो राजस्थान खनीच तेल में बहुत ही विपन राज्ये है ठीक है तो इस तरीके से क्या है राजस्थान के अंदर देखा जाए तो जहां पर आपके खनीच तेल के भंडार मिलेंगे उसी के आसपास आपके प्राकरतें गैस के भी वंडार मिलेंगे अगे बात करते हैं इसके उपियोग की तो उपियोग मिं अगर देखा जाए तो खनीच तेल है उससे क्या है पैट्रोल, डीजल, डामर, परिवेहन के साधनों में उपियोग मिले जाते हैं और 37 रोतों में भी क्या है पैट्रोल को कामे लिया जाता है जैसे सड़क का निर्मान करते हैं तो किसकी जर्रत होती है डामर की जर्रत होती है और डामर के अंदर क्या है आपका पैट्रोल या खनी स्टेल है उसका निर्मान मतलब जब दामर का निर्मान किया जाता है तो क्या है आपका खनी सेल की भी जर्रत पड़ती है उसी के साथ साथ जो आपके परिवहन के साधन है परिवहन का जो भी साधन है आपका जिसमें आपका दो पईया से लेकर आपके फूर विलर के जो भी साधन है जैसे गाड़ी, मोटर, मोटर साइकल, आपके ट्रैक, बड़े बड़े जो ट्रैक्टर चलते हैं, बस है ये आपक के साधनों में भी क्या है पैट्रूल का सहयक माना जाता है और उसी के साथ साथ अगर बात करते हैं तो 37 रोतों में भी इसको काम में लिया जाता है तो सामाने जानकारी है वो बता देती हूं आपको राजस्थान में खनीज तेल खनीज तेल आवसादी या परतदार चट्टानों से से निकाला जाता है ये तो क्या है इसकी प्रमुख विसेस्ता के रुप में की कोन सी चट्टानों के अंदर से क्या है पैट्रोल है वो निकाला जाता है दूसरी इसकी विसेस्ता है ये क्या है रित्य त्रत्य माहा कल्प त्रत्य माहा कल्प में विकास माना जाता है किसका खनीज तेल के बारे में अपन क्या है खनीज तेल के बारे में पढ़ रहे हैं तो खनीज तेल का विकास या निर्मित है वो कौन से कल्प में त्रत्य माहा कल्प में इसका विकास हुआ है और आपके जो भंडार मिलते हैं खनीज तेल के उसी के साथ साथ क्या है प्राकर्टिक गैस के भंडार भी मिलते हैं तो खनीज तेल के आसपास ही प्राकर्टिक गैस के भंडार पाए जाते हैं ठीक है इसी के साथ साथ अगर बात करते हैं प्राकर्टिक गैस के तो गैस के अंदर आपके जितनी भी प्राकर्टिक गैसे हैं उनका निर्मान भी क्या है जहां पे आपके प्राकर्टिक खनीज पतात है वही पे आपका क्या है प्राकर्टिक गैस है वो निका जाती है उसके बाद में खनीज तेल का उप्योग क्या है क्या क्या अपने खनीज तेल है वो काम में आता है तो सबसे पहला देखा जाए तो परिवहन के परिवहन के साधनों में काम दूसरा सक्ति स्रूतों में में काम लिया जाता है तीसरा डामर वे डामर वे और कौन से साधन आपका जो और्जा संसाधनों में डामर वे और्जा संसाधनों में क्या है पैट्रोन का उपयोग किया जाता है उससे के साथ क्या है आपका जो इसके काम की अगर बात करते तो जब भी आपकी रोड पिछाई जाती है डामर की तो उससे क्या है आपका जो पैटरोल है उसको साथ में काम में लिया जाता है तभी आपका क्या है रोड का काम है वो पूरा हो पाता है इसे के साथ अगर बात करते हैं इसके उतपादक राज्यों की उतपादक जिलों की य लगबग देखने को मिलते हैं तो राजस्थान का मैंने आपको बताया कि ये जो मरुस्थलिय छेत्र है राजस्थान का इस मरुस्थलिय छेत्र के अंदर ही क्या है आपके खनीच, तेल और प्राकरतिक गैस है वो देखने को मिलती है तो बात कर लेते हैं उत्पादक उत्पादक छेत्रों की खनीच तेल वै प्राकर्तिक गैस दोनों के बंडार राजस्थान के मरुस्थली है मरुस्थली है भाग में मिलता है या राजस्थान का पश्चमी भाग राजस्थान का पश्चमी भाग यानि कि यह जो छेत्र है आपका यहां से बीकानेर जसल मेर बाड मेर और यह आपका क्या है बीच में थोड़ा सा जोद्गूर आ जाता है तो आपका जो पैट्रोल और प्राकरते गेस की जो भंडार है वो आपका भीकानेर जसल मेर बाड मेर के अंदर की क्या है लगभग देखने को मिलते हैं सबसे पहले अगर इसके खोज की बात के जाए कि भारत के राजस्थान में आपका जो यह खनी सेल है इसकी उतपरती है वो कम मानी जाती है तो 1984 के अंदर सादे वाला इस्थान पर जसल मेर में 1984 के अंदर सादे वाला जो छेत्र है जसल मेर का वहाँ पर क्या है इसकी उतपरती है वो मानी जाती है तो इसकी उतपादक छेत्रों के अंदर बात कर रहे है आपन जिले वाइस तो इसके अंदर जिले कुन से आ जाएंगे आपके जिलो में पहला जसल मेर बाड मेर बीका नेर साथ में क्या है आपका प्राकरतिक गैस भी है तो बीकानेर जोधपूर जसल मेर बाड मेर बीकानेर जोधपूर और उसी के साथ क्या है आपका गंगा नगर भी गंगा नगर का कुछ हिस्सा भी इसमें सम्मिलित किया जाता है आदी जिलो में प्राकर्तिक गैस वे खनीच तेल निकाले जाते हैं तो इस तरीके से क्या है राजस्थान के अंदर भी क्या है आपका भीकानेर जसलमेर बाडबेर जोडपूर गंगा नगर इन जो छेतरों के अंदर क्या है आपका खनीच तेल है और प्राकर्तिक गैस दोनों की मात्रा है वो निकाली जाती है उसके बाद खनीज तेल के अगर बात करते हैं तो आपके खनीज तेलों के अंदर क्या है? जो मुख्यत बेसीन छेत्र है राजस्थान की अंदर जो बेसीन छेत्र है जैसे जसलमेर बेसीन, बाडमेर साचोर बेसीन, गंगालेगर नागोर बेसीन, विंधैन बेसीन के अंदर क्या है आपके संभावित तेल बेसीनों का कुल छेत्रफल अगर देखा जाए तो एक लाग पचास हजार वर्ग किलोमीटर के अंदर फैला हुआ है खनीच तेल की अगर बात करते हैं खनीच तेल खनीच तेल बाड मेर बेसीन बाड मेर बेसीन जसल मेर बेसीन जसल मेर बेसीन बाड मेर साचोर साचोर बेसीन खीक है जसल मेर बाड मेर और उसी के साथ अगर देखा जाये तो बीका नेर नागोर बीका नेर नागोर वे विंधय चल विंधयन बेसीन आदी चेत्रों से खनी खनीज तेल के संभावित बंदार एक लाग पचास हजार वर्ग किलो मिटर खनीज तेल के अगर बाड करते हैं तो लगबाड मेर साचोर जो बेसीन है जसल मेर बेसीन है विकाने नागोर और विंधयन बेसीन के अंदर क्या है आपके जो खनीज तेल के भंडार है वो देखने को मिलते हैं इसके बात बात करते हैं जिले वाइस तो सबसे पहला जिला है आपका जसल मेर जसल मेर जिले तो सबसे पहले मैंने अभी आपको बताया था कि राजस्थान में जसल मेर जिले के अंदर अगर बात की जाए तो जसल मेर से 145 किलो मीटर दूर 1984 के अंदर क्या है सादे वाला स्थान पर खनी सेल का क्या है बहुत बड़ा भंडार है वो पाया गया और हाली के अंदर अगर देखा जाए तो जसल मेर जिले के अंदर क्या है एक अन्य कुए से भी क्या है तेल है वो निकाला जाने लग गया है और इसी के अंदर आपका बात करें जसल मेर में तो 1983 के अंदर जसल मेर जिले के ही घोटारू नामक इस्थान पर क्या है एक मिलियन घन मिटर प्राकर्ति गैस के भंडार भी देखने को मिले तो बात कर अपना जो टॉपिक चल रहा है वो तो क्या है खनी सिल और प्राकर्ति गैस के जो घोटारू जो छेतर है गोटारू छेतर के अंदर क्या है उन्नी सो तिर्यासी में तो क्या है आपके प्राकर्ति गैस के उत्पत्ति माली जाती है प्राकर्ति के गैस ठीक है और उन्नी सो चोरासी के अंदर उन्नी सो चोरासी में साधे वाला जैसल मेर से कितना 145 किलो मेटर दूर आपका साधे वाले इस्थान पर क्या है खनी सिल के हुए है उनका निर्मान किया गया तो बात कर लेते हैं जैसल मेर की और अगर बात करते हैं इसके अंदर तो यहाँ पे इससे एक पावर हाउस तथा कुछ प्राकर्ति गैस आधारित उध्योग भी इस थापित के जैसल मेर मेर में ही क्या है आपके जैसल मेर का कौन सा चेतर उत्री यह उत्री जैसल मेर का और यह पश्चमी चेतर उत्री पश्चमी चेतर में मैन हेरा टीबा के पास कमली ताल के अंदर भी क्या है आपकी प्राकर्ति गैस है वो निकाली जाती है या प्राक तैंडार है वो देखने को मिलते हैं इसी के साथ आपके जसल मेड में मारी बेसेन प्रमुख जो कोईल जो आपका पेट्रोल है उसके छेतर है वो मनहेरा, टी बा, घटेरू और तनोटा भाकरी आधी छेतरों में क्या है आपके जो आदी ऐसे छेत्र है जहां पे क्या है आपके प्राकर्ति गैस और क्या है खनी स्टेल है वो निकाले जाते हैं इसी के साथ अपन इसके उत्पत्ति के बारे में आपको बता देती हूँ जैसल मेर में जैसल मेर जिले से 145 किलो मिटर दूर साधे वाला नामक इस्थान पर तेल के कुड़े मिले और इनसे 1984 में साधे वाले इस्थान पर खनीच तेल के कुए लगाए गई कौन सा छेत्र है ये वाला यहां पर आपका है साधे साधे वाला गाँ जो जैसल मेर से कितने किलो मिटर दूर पढ़ता है एक सू पन्तालिस और जैसल मेर का कौन सा पाट आ जाता है इसके अंदर यहां सी है आपका जैसल मेर के ये कौन से छेत्र में पढ़ता है आपका जैसल मेर के उत्री पश्चमी छेत्र के अंदर ये है जैसल मेर के उत्री पश्चमी भाग में मिलता है उसकी बाट बाट कर लेते हैं दूसरा आपका आता है बाढ़ मेर बाढ़ मेर में लगभग आपका क्या है कौन कौन से छेत्र के अंदर से आपके जो खनी स्टेल है ONG, केयर्न, एस्वरिया, मंगला, भाग्य, इन छेत्रों में क्या है आपके प्राकर्तिक गेस है आपका खनीज तेल है वो अधिकतर क्या है इन छेत्रों से निकाला जाता है और यहाँ पर क्या है खनीज तेल के अधिक भंडार है वो देखने को मिलते हैं इसी के साथ अगर बाडमेर की बात करते हैं तो बाडमेर में क्या है आपके प्रते दिन कितना 1.5 लाख बेरल तेल है वो निकाला जाएगा और इसके जो भंडार है वो 20 साल तक लगातार इसी क्षमता से तेल देते रहेंगे इसी छेतर में क्या है आपका 1.5 लाख क्या है तन जो अगर बात करें है 5 लाख बेरल की तो यहां से क्या है 20 सालों तक लगातार इसी रूप में ये प्रते दिन आपका ओल है वो निकाला जाता है अगर बात करते हैं 20 सालों की लगातार तो 20 साल तक लगातार क्या है यहां पे खनी सेल है वो निकाला जाएगा उसके साथ अगर देखे तो यहां पे 2009 के अंदर केयरन इंडियन कमपनी ने तेल निकालने का कारिये प्रारंब कर दिया था कौन सी केयरन कमपनी ठीक है यह जो कमपनी है इंडियन इंडियन कमपनी ने खनी सेल का प्रारंब कर दिया था कितने सन में 2009 के अंदर उसी के साथ अगर बात करें खनी सेल की तो खनी यह है एक तेल सोधन कार खाना यानि कि यहां पे आपका क्या है रिफाइनरी भी लगाई गई है तेल जी सी जो छेत्र है ये वाला ये आपका कौन सा है रिफाइनरी छेत्र है वो माना जाता है ओ एन जी सी इसके अंदर और आपका क्या है जसल मेर के अंदर भी क्या है ओ एन जी सी जो छेत्र है यहां पे भी आपका क्या है रिफाइनरी छेत्र है वो लगाया गया है किसका खनी स तेल से सम्मंदित, उसी के साथ साथ क्या है, बाड मेर से आपका सलाया जामनगर तक पाइप लाइन से क्या है, तेल भेजा जाता है, बाड मेर से सलाया जामनगर तक क्या है, पाइप लाइन के द्वारा क्या है, पैट्रोल है, वो भेजा जाता है, और थार मरुष्थन की क्या है तेल निकाला जा जा चुका है इस छेत्र की अगर बात करते हैं तो लगातार यहां पर क्या है खनीज तेल है वो धीरे-धीरे क्या है निकाला जा रहा है तो बात कर लेते हैं आपके बाड मेर्की करने के लिदे की persönlich है बाडमीर में में एस्वर्य भाग्या, मंगिला, आदी छित्रों से खनीज तेल के विसाल भंडार मिले हैं इसी के अंदर क्या है आपकी बाड तरते हैं खनीज तेल की तो प्रती दिन कितना यहां प्रती दिन एक पॉइंट पांच लाग बैरल तेल निकाला जाता है कहां पे यह जो छित्र है बाड मेर के तो यहां पे क्या है एक पॉइंट पांच लाग बैरल तेल है वो निकाला जाता है प्रती दिन और क्या है 20 सालों तक लगातार इसी रूप में तेल निकाला जा सकता है संपूर्ण छेत्र की अगर बात करते हैं कि इस छेत्र में संपूर्ण जो खनीच तेल है वो उसके भंडार है देखे जाएं तो आपके कितने हैं 7.3 लाग बैरल खनीच तेल के भंडार संपूर्ण रूप में रूप में यहां मिलते हैं और कहां से कहां तक पाइपलाइन लगाई गई है पैट्रोल के लिए तो यहां बात करें तो बाडमेर से सलाया जामनगर तक बाडमेर के सलाया बाडमेर से सलाया जामनगर तक पाइप लाइन द्वारा खनीच तेल तेल खनीच तेल भिजवाया पहुचाया जाता है ठीक है यह किसकी बात कर रहे है बाडमेर छित्र की और बाडमेर का क्या है आपका बाडमेर का जो साचोर छित्र है भूगर्ब में काल बन मिथेन काल बन मिथेन में भी क्या है आपकी प्राकर्टिक गैस है वो देखने को मिलती है और यहां पे जो जनसंख्या है उसकी क्या है 360 वर्ष तक गरेलू प्राकर्टिक गैस है वो क्या है वो प्लब्द कराई जा सकती है यहां पे क्या है साथ ही क्या है 35 मेगावार्ट विजली का उत्पादन भी किया जा सकता है इसी के साथ अगर बात करें तो यहां 35 मेगावोर्ट विजली भी उत्पादित की जा सकती है तो यह क्या है आपका बार्डमेर वाला छेत्र है देखो मैंने आपको बताया है पहला बार्डमेर दूसरा जसलमेर जसलमेर का लगभग क्या है साथे वाले छेत्र से ही क्या है खनी स्टेल है वो निकाला जाता है और जसलमेर के कौन से भाग में पढ़ता है उत्री और पश्चमी भाग के अंदर ये पढ़ता है और यहाँ पे क्या है खनी स्टेल की प्राप्ति है वो मिलती है और यहाँ पे अगर बात करें तो इस छेतर में O N G C छेतर जो लगभग क्या है आपका यहाँ पे खनी स्टेल है वो निकाला जाता है दूसरा है आपका बाडमेर जिला बाडमेर जिले की अगर बात करते हैं तो बाडमेर के अंदर भी क्या है ओ एनजी केर्न एस्वर्या मंगला भागे इन छेतरों से क्या है प्रती दिन अगर देखा जाए तो 1.5 लाग बैरल खनी स्टेल है वो निकाला जाता है और कितने सालों तक 20 सालों तक क्या है यहां पे खनी स्टेल लगाता इसी रूप में निकाला जा सकता है और इसी के आजपास क्या है आपकी प्राकरति गैस भी मिलती है इसके बाद अगर बात करते हैं देखो इसका स्क्रीन सोट लेना चाहते हो तो ले सकते हो इसी के साथ आपका लास्ट बसता है इसमें उत्पादन अगर उत्पादन की यहाँ पर बात करते हैं तो आपका क्या एक आपका विकानेर जिला बच जाता है विकानेर जिले के अंदर 1922 में बगीर वाला इस्थान पर भारी क्रूड ओयल के भंडार है वो पाए गए है विकानेर छित्र के अंदर और उसी के साथ भगे वाला से तुवारी वाला तक क्या है 13 किलोमेटर छित्र में भंडार है वो मिले है इस छित्र में क्या है लगभग 3.5 करोड टंप के खनीज तेलों का क्या है अनुमान लगाया गया है तो एक और बता देते हूं विकानेर जिला जहां पर क्या है आपका खनीज तेल है वो निकाला जाता है बिकानेर बिकानेर के अगर बात करते हैं तो बिकानेर जो छित्र है वहां से भी आपका क्या है खनीज तेल है वो निकाला जाता है कितने में निकाला गया अप्रेल 1902 में बगी वाला छेत्र से क्रूड ओयल क्रूड ओयल के भंडार मिले हैं और यहां पर अगर भंडारों की बात करें तो यहां पर क्या है भागे वाले से तुवारी वाला तक 13 km छेत्र में इसके भंडार है वो देखने को मिलते है बगे वाला यह भागे वाला नहीं ہے भगे वाला से तुवारी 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 वाला तक वाला तक 13 वार्ग किलोमिटर छेत्र में खानीज तेल के भंडार मिले कहा से कहा तक बगी वाला से तुवारी वाला तक 13 वर्ग किलोमिटर छेत्र के अंदर क्या है खनीज तेल के भंडार है वो पाए गये है और इस छेत्र में क्या है 3.5 करोड टन खनीज तेल का अनुमान लगाया गया है इसी छेत्र में 3.5 करोड टन खनीज तेल के भंडारों का अनुमान लगाया गया है ठीक है अगर बात करते हैं व्यापार की तो व्यापार में क्या है आपका जो बाडमेर के मंगला वन वे दूसरा आपका ओयल फिल्ड में ONGC और केरनर इंडिया से रोजाना पोने 2.5 बैरल टेल का उपादन सुरू किया गया है और अब अगर देखा जाए तो यह बात में कितना हो गया था 3 लाख बैरल यानि कि पहले जब सुरूआत की गयी थी तब यहाँ पे उद्पादन है वो कितना होता था पोनी 2 लाख 1.75 लाख बैरल से इसका उद्पादन हुआ था लेकिन अब यह क्या हो गया है प्रती दिन आपका 3 लाख बैरल प्रती दिन क्या है निकाला जाने लग गया है और संपूर्ण उद्पादन की अगर बात करते हैं तो यहाँ पे संपूर्ण उद्पादन है वो लगबग आपका कितना देखने को मिलता है साथ, साथ पॉइंट मंगलाम और भाग्यम मंगला वै भाग्य से 7.3 लाग उत्पादल है वो देखने को मिलता है संपूर्ण की अगर बात करते हैं तो बाडमेर वाला जो छेतर है बाडमेर बेसीन में तो आपका संपूर्ण जो है जो तेल का उत्पादल वो क्या है 7.3 अरग बेरल के भंडार है वो देखने को मिले है अरग बेरल ओयल के भंडार मिले है तो इस तरीके से क्या है आपका खनीच तेल के भंडार है वो देखने को मिले है अपने राजस्थान के अंदर क्या है कौन-कौन से छेतर है आपका ये वाला कौन सा होगा बीकानेर जसल मेर बाडमेर इन तीनों छेतरों के अंदर क्या है आपके प्राकरति गैस के भी भंडार है वो देखने को मिलते है और साथ में क्या है यहाँ पे खनीच तेल के भंडार है वो भी देखने को मिलते है और अधिकतर जो रिफाइनरी जो है आपके ओयल की वो क्या है बाडमेर छेतर के अंदर ही देखने को मिलती है ठीके तो अगर ये समझ में आ गया हो तो ठीके नहीं समझ में आये तो दुबारा एक बार रिपीट करके देख लेना वीडियो को ठीके आज के लिए बस इतना ही धन्यवाद